नमस्कार, apkaakhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। जहाँ सत्ता होगी वहाँ संघर्ष होना बड़ा स्वाभाविक है और ये संघर्ष दो स्तरों पर होता है। कभी ये संघर्ष जो है सतह के नीचे चलता रहता है, कभी सतह के ऊपर आ जाता है। ये परिस्थितियों पर निर्भर करता है कि वो सतह के नीचे होगा या सतह के ऊपर होगा। एक और बात पर निर्भर करता है कि जो सत्ता के सर्वोच्च शिखर पर बैठा है उसकी ताकत कितनी है। ताकत अगर उसकी ज़्यादा है तो ये संघर्ष सतह के नीचे चलता रहेगा और जैसे ज्वालामुखी का लावा खदबदाता रहता है लेकिन हर समय फूटता नहीं, एक समय आता है जब वो फूटकर बाहर आता है। तो जब वो शीर्ष पर बैठा व्यक्ति थोड़ा कमज़ोर होता हुआ दिखता है तो सत्ता का जो संघर्ष है वो फिर सतह पर आ जाता है। भारतीय जनता पार्टी में लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद ही ऐसी ही परिस्थिति बन रही है। पार्टी के अंदर ऐसे नेता हैं जो इस अवसर की तलाश में 2014 से थे। 2014 में नहीं मिला ये अवसर, तब आपको याद होगा 160 और 180 का क्लब बना था कि इससे ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी की सीटें आएंगी नहीं। तो ऐसे में बाहर से सहयोगियों को लाने के लिए एक ऐसे नेतृत्व की ज़रूरत होगी जो सबको स्वीकार्य हो, और ऐसी परिस्थिति में नरेंद्र मोदी स्वीकार्य नहीं होंगे, ये वो मानकर चल रहे थे। फिर ये क्लब जो है इसकी इन्होंने संख्या थोड़ी बढ़ा दी 2019 में, ये 220 का क्लब बन गया और ये उम्मीद की जा रही थी कि 220 से ज़्यादा सीटें नहीं आएंगी। 5 साल की एंटी इनकम्बेंसी है, तमाम और तरह के मुद्दे हैं, उन सबको देखते हुए और कांग्रेस पार्टी बड़े आक्रामक रूप में थी। rahul gandhi को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर दिया था। उनको लग रहा था कि सरकार बनने जा रही है, कांग्रेस के नेतृत्व में गठबंधन की सरकार एक बार बनेगी जिस तरह से 2004 में बनी थी। तो rahul gandhi को प्रधानमंत्री बनाने की पूरी तैयारी थी और उनके जो करीबी लोग थे, जो उनके लिए काम कर रहे थे, जो उनके लिए सर्वे वगैरह कर रहे थे, रणनीति बना रहे थे, उनको उम्मीद थी कि कांग्रेस पार्टी को अकेले 180 तक सीटें मिल सकती हैं। 2019 में भी बड़ी घोर निराशा हुई। तो केवल विपक्ष को निराशा नहीं हुई, भाजपा के विरोधियों को नहीं हुई, भाजपा के अंदर भी कुछ लोग थे जिनको बड़ी निराशा हुई।
कि ये तो नरेंद्र मोदी और ताकतवर हो गए। तो नरेंद्र मोदी की ताकत से समस्या या नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने से समस्या या बनने की संभावना से भी समस्या जो है वो पहले से है, 2013 से। एक समय था, आपको याद होगा, ये फिर से याद दिला दूं अगर भूल गए हों, नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार छोड़िए, नरेंद्र मोदी को कैंपेन कमेटी का चेयरमैन बनाने के लिए पार्टी के बड़े नेता तैयार नहीं थे और इस विरोध में सबसे आगे थे पार्टी के उस समय सर्वोच्च सक्रिय नेता लाल कृष्ण आडवाणी। खुले रूप से उन्होंने नरेंद्र मोदी का विरोध किया, गोवा की कार्यकारिणी में नहीं गए कि हम नहीं जाएंगे तो वहाँ कोई फैसला नहीं होगा, लेकिन फैसला हो गया। फिर पार्लियामेंट्री बोर्ड पर उनको भरोसा था कि उनके ही बनाए लोग हैं तो उनका बहुमत है। उन्होंने नीतीश कुमार को आश्वासन भी दिलवाया था कि पार्लियामेंट्री बोर्ड में हमारा बहुमत है और हम नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं बनने देंगे। लेकिन जनता का ऐसा दबाव था कि उसके आगे न भाजपा के नेताओं की चली और न संघ में जो लोग नरेंद्र मोदी को नहीं चाहते थे उनकी भी नहीं चली। वहाँ भी ऐसे लोग थे, दो गुट बन गए थे, वहाँ भी दो धड़े बन गए थे, एक नरेंद्र मोदी का समर्थन कर रहा था, दूसरा विरोध कर रहा था। तो नरेंद्र मोदी से समस्या, उनके नेतृत्व से समस्या पार्टी के अंदर भी कुछ लोगों को थी और संघ के अंदर भी कुछ लोगों को थी। तो संघ के अंदर जिन लोगों को समस्या थी, उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद वो, उनकी इच्छा ये नहीं थी कि वो प्रधानमंत्री पद से हट जाए, बल्कि उनकी इच्छा या उनकी कोशिश कहिए ये थी कि उनकी ताकत कुछ कम हो जाए। लेकिन पार्टी में ऐसे लोग थे जिनको लग रहा था कि अवसर है, तो ये आपदा में अवसर तलाशने वाले लोगों को लग रहा है कि पार्टी 240 पर आ गई है तो ये अवसर है। ऐसे में इस सरकार के सबसे योग्य मंत्री, सबसे कुशल मंत्री नितिन गडकरी सबसे आगे है। माना जाता है कि उनको संघ के एक धड़े का समर्थन है, वो नागपुर के रहने वाले भी हैं, तो उनको संघ की पसंद माना जाता है। संघ की पसंद से ही वो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे। ये अलग बात है कि संघ के चाहते हुए भी उनको दूसरा कार्यकाल नहीं मिला। तो ये जिन लोगों को लगता है कि संघ जो चाहे करवा सकता है बीजेपी में, उनकी गलतफहमी उस समय टूट गई होगी जब चाहने के बावजूद नितिन गडकरी को दूसरा कार्यकाल राष्ट्रीय अध्यक्ष का भाजपा के नहीं मिला था। इसी तरह से जब 2013 में ये प्रश्न आया कि नरेंद्र मोदी को चुनाव से पहले प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में उनके नाम को पेश किया जाए या नहीं, इस पर भी एक तरह से मतभेद था भाजपा और संघ दोनों में। लेकिन उस समय जनता का दबाव ऐसा था, दोनों के सामने मजबूरी हो गई। नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में घोषित करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था।
अब आया 2024 का चुनाव। 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी 240 सीटों पर अटक गई। हालांकि वो उसके इतिहास की जनसंघ से लेकर भाजपा तक के इतिहास की तीसरी सबसे बड़ी सफलता थी, लेकिन इसको जो है नरेंद्र मोदी की और भाजपा की असफलता माना गया। उनके नेतृत्व में भाजपा की असफलता के रूप में उनके विरोधियों ने सबसे ज़्यादा दिखाने की कोशिश की, पार्टी के अंदर से भी इस तरह की कोशिशें हुई। तो मैंने शुरू में जो बात कही कि दो स्तर पर जो है सत्ता का संघर्ष चलता है, एक सतह के नीचे और एक सतह के ऊपर। तो सतह के नीचे तो वो जो 160 180 का क्लब था, फिर 220 का क्लब हुआ, वो लोग थे। अब जो है 240 आने के बाद जो यूफोरिया था विपक्ष में, खासतौर से कांग्रेस पार्टी में 99 सीटें जीतने का, पहली बार नेता प्रतिपक्ष का पद हासिल करने का, वो धीरे-धीरे ठंडा पड़ रहा है। लेकिन पार्टी के अंदर जो अंदरूनी सत्ता संघर्ष है वो धीरे-धीरे ऊपर आता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि उनको मालूम है, जो लोग इसके पीछे हैं उनको मालूम है कि वो कुछ कर नहीं पाएंगे, लेकिन एक काम वो कर सकते हैं और वो है सरकार और प्रधानमंत्री को परेशान करने का काम, उनके सामने संकट खड़ा करने का काम, उनके सामने परेशानी बाधा खड़ा खड़ी करने का काम। और मैं एक घटना को उसके उदाहरण के रूप में आज आपके सामने रखना चाहता हूं। उसके आधार पर आप राय बना सकते हैं कि ये मेरी धारणा सही है या गलत है। सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने एक चिट्ठी लिखी वित्त मंत्री को, और जो चिट्ठी लिखी उसमें मांग थी कि मेडिकल इंश्योरेंस पर जो जीएसटी लगती है उसकी दर घटा दी जाए। ये मांग हर दृष्टि से बहुत ही जायज़, बहुत ही स्वाभाविक मांग है। ये जो है न्यायोचित मांग है। मैं कहूँगा इस समय कोशिश ये होनी चाहिए देश में कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेडिकल इंश्योरेंस लें। उसके लिए सरकार को जो भी उनको सुविधा देनी पड़े देनी चाहिए। जीएसटी ना हाई रेट जो है वो एक तरह से उसमें हिंडरेंस का काम करता है, रुकावट का काम करता है। तो इस मुद्दे से किसी को असहमति नहीं हो सकती, लेकिन नीयत का पता चलता है मुद्दा किस तरह से उठाया गया। नितिन गडकरी कैबिनेट के सदस्य हैं। वित्त मंत्री से हर कैबिनेट की बैठक में, जो लगभग हर हफ्ते होती है, मंगलवार को उनकी मुलाकात होती है, उसमें वो ये बात कह सकते थे, या फिर उनको चिट्ठी भी लिख सकते थे और फ़ोन भी कर सकते थे। चिट्ठी लिखी, उसको मीडिया में लीक कर दिया। यहीं से फिर जो है सवाल उठता है कि अच्छे काम के पीछे कोई राजनीतिक नीयत भी है क्या? ये सवाल इसीलिए उठता है कि वो चिट्ठी मीडिया में पहुंच गई और उस चिट्ठी का लाभ किसने उठाया? विपक्ष ने उठाया।
विपक्ष जो धीरे धीरे मुद्दा विहीन होता हुआ दिखाई दे रहा है। संसद के अंदर आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि संसद का सत्र चल रहा है, विपक्ष की संख्या बढ़ी हुई है, विपक्ष आक्रामक दिख रहा था और उसको लग रहा था कि सरकार जो है बैकफुट पे चली जाएगी, सरकार जो है वो डिफेंसिव हो जाएगी। इसके बावजूद उसके पास मुद्दा क्या था संसद भवन परिसर में विरोध का? वो था वही चिट्ठी जो नितिन गडकरी ने लिखी थी कि जीएसटी की दर घटाई जाए। अब विपक्ष में जो लोग ये मांग कर रहे थे और नितिन गडकरी, दोनों पूरी प्रक्रिया से परिचित हैं कि जीएसटी में अगर रेट घटना है तो कैसे होगा। वित्त मंत्री जीएसटी का रेट नहीं घटा सकती अपने आप, उसका फैसला जीएसटी काउंसिल में होता है और जीएसटी काउंसिल में सभी राज्यों के वित्त मंत्री होते हैं और जीएसटी काउंसिल में दो तिहाई बहुमत राज्यों का होता है, एक तिहाई वोट सिर्फ केंद्र का होता है, केंद्र सरकार का। इसलिए कोई भी फैसला जब तक राज्य नहीं चाहें तब तक नहीं हो सकता। तो राज्यों के बीच अगर सहमति बन जाए तो ये काम जीएसटी काउंसिल में हो सकता है, लेकिन जीएसटी काउंसिल ही ये फैसला ले सकती है, वित्त मंत्री के हाथ में ये फैसला लेने का अधिकार नहीं है। तो अगर नितिन गडकरी, ये मेरा मानना है, आप इससे असहमत हो सकते हैं, सचमुच इस मुद्दे को गंभीरता से ले रहे थे तो उन्हें सबसे पहले जीएसटी काउंसिल के चेयरमैन को चिट्ठी लिखनी चाहिए थी, फिर दूसरे दलों के नेताओं को और वित्त मंत्री सबको चिट्ठी लिखनी चाहिए थी। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने वित्त मंत्री को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की, यानी अपनी ही सरकार को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की। इस तरह का काम जो है अभी तक केवल उत्तर प्रदेश में हो रहा था। वहाँ दो लोग थे, keshav prasad maurya और ब्रजेश पाठक, जो अपनी ही सरकार को, अपने ही मुख्यमंत्री को मुश्किल में डालने की हर संभव कोशिश, हर संभव प्रयास कर रहे थे। उनको लग रहा था कि इससे उनका कद बढ़ रहा है, लेकिन आप उत्तर प्रदेश घूमकर चले आइए, आपको पता चल जाएगा कि इससे उनका कद बहुत नीचे चला गया, बहुत छोटा हो गया। पहले भी बड़ा नहीं था और छोटा हो गया। वो एक विघ्न संतोषी के रूप में उभर कर आए, जिसको विघ्न डालने में मजा आता है। नितिन गडकरी उस भूमिका में क्यों आ गए? क्या जरूरत थी उनको उस चिट्ठी को लीक करने की? पहली बात तो वित्त मंत्री को लिखने की, सबसे पहले उनको जीएसटी काउंसिल के चेयरमैन को लिखना चाहिए था अगर वो गंभीर थे इस मामले में, और, और ज़्यादा गंभीर थे तो उनको कैबिनेट की बैठक में ही सवाल उठाना चाहिए था, जहां प्रधानमंत्री भी होते हैं।
और उनके पास अवसर है, अगर कोई और कहे जो मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं है, जिसके पास फोरम नहीं है ऐसी बातें उठाने का, ऐसे मुद्दे उठाने का, वो अगर ये काम करे तो एक बार फिर भी समझ में आता है। तो ये जो सतह के अंदर का संघर्ष था वो धीरे-धीरे सतह के ऊपर लाने की कोशिश हो रही है। उसमें कितनी सफलता मिलेगी नहीं मालूम, लेकिन इतना तय है कि नितिन गडकरी और उनका समर्थन करने वालों को लग रहा है कि यही मौका है नरेंद्र मोदी को कमज़ोर करने का या कमज़ोर दिखाने का। कम से कम उनको ये अवसर, ये जो पार्टी पर एक तरह से मैं मानता हूँ आपदा ही है, अपने बल पर दो सौ बहत्तर सीटें न मिलना, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। इसका नुकसान भी होगा और इसकी वजह से समस्याएं भी आएंगी, लेकिन अपने लोग समस्या बढ़ाएंगे इसकी अपेक्षा शायद पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को नहीं रही होगी, या उनको मालूम होगा कि कौन-कौन ऐसा कर सकता है। वो जो ऐसे विघ्न संतोषी लोग हैं वो अपने आप को खुद ही बाहर अप-, ला रहे हैं, अपनी पहचान करा रहे हैं। तो मेरा मानना है कि नितिन गडकरी राष्ट्रीय keshav maurya बन गए हैं और ये उनका जो स्टेचर है, उनकी जो परफॉर्मेंस है सरकार में, और पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इस नाते जो है उनको ये शोभा नहीं देता इस तरह का काम करना। आपके पास हर तरह का मौका है, फिर कह रहा हूं, कैबिनेट में उठा सकते हैं, प्रधानमंत्री से मिलकर बोल सकते हैं, वित्त मंत्री से निजी तौर पर बात करके बोल सकते थे, जीएसटी काउंसिल के चेयरमैन को चिट्ठी लिख सकते थे। ये सब रास्ते आपने, जिससे आपकी नीयत पर कोई शक न कर पाता, ऐसे सारे रास्ते छोड़कर आपने वो रास्ता अपनाया। भले ही मुझे नहीं मालूम कि नितिन गडकरी की ऐसी नीयत है या नहीं, मैं कोई दोष नहीं लगा रहा हूं, आरोप नहीं लगा रहा हूं, लेकिन जो उन्होंने किया है और जिस तरह से किया है उससे उनकी नीयत पर सवाल उठता है। उससे जो मुद्दा उन्होंने उठाया है उसके प्रति वो गंभीर हैं ऐसा लगता नहीं। उनको ये मुद्दा उठाना था वित्त मंत्री को और उसके जरिए प्रधानमंत्री को मुश्किल में डालना था, और विपक्ष को उन्होंने बैठे बिठाए एक मुद्दा दे दिया। विपक्ष के किसी नेता ने यह मुद्दा नहीं उठाया, आप इस बात पर ध्यान दीजिए। विपक्ष इतना आक्रामक होते हुए भी उसने इस मुद्दे को नहीं उठाया। ये मुद्दा विपक्ष ने उठाया जब नितिन गडकरी की चिट्ठी लीक हुई, मीडिया में आई। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये शुरुआत है, ऐसे अवसर और आ सकते हैं। इसका मतलब ऐसे अवसर की प्रतीक्षा हो रही है कि सरकार मुश्किल में आए, सरकार संकट में आए और उस समय हम अपना वार करें।
तो ये कार्यकाल जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए केवल इस दृष्टि से चुनौतीपूर्ण नहीं है कि उनको गठबंधन की सरकार चलानी है, इस दृष्टि से भी चुनौतीपूर्ण है कि उनको जो अंदरूनी शक्तियां हैं उनको भी नियंत्रण में रखने की चुनौती है। और ये शक्तियां आने वाले दिनों में इनका हौसला और बढ़ने वाला है, कम नहीं होने वाला है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दोनों मोर्चों पर लड़ाई लड़नी होगी, बाहरी मोर्चे पर भी और अंदरूनी मोर्चे पर भी। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।